साइबर क्राइम की दुनिया में इस वक्त एक खतरना ट्रेंड चल रहा है आगरा में ऐसा ही वाक्य आया जिसमें एक टीचर को तो डिजिटल अरिस्ट में जान गवानी पड़ी हमारे साथ एक ऐसी विक्टीम है जो डिजिटल अरिस्ट का सिकार हुई क्या हुआ था उस दिन किचन के और जाता है वहाँ सबसे शारब नाइब कौन सी है मैं यह देख रही होती हूं उसमें चार किलो कपड़े थे दो क्रेड़िट कार्ड थे दो पासपोर्ट थे तीन क्रेड़िट कार्ड थे और दो सो ग्राम में अच्छा थे लगा तार चलाते हूँ यह कह रहे थे कि आप राकेट चलाती है यह द्रक्स आपके बारे मते क्या अच्छा दो ज्छंडे लगे होते हैं असे मुंबई एरपोर्ट पे जो मेशा देख थे हमसे क्योटी उस टाइप के लोग हैं वो कि सारे एक बैंक अका आपका स्वागत है और आप देखे अपना फेवरेट शो क्राइम ब्रान दोस्तों जैसा कि हम बताते हैं कि शो में हम लोगों से मिलते हैं बाते करते हैं कहानिया सुनते हैं उनसे जिनका कभी न कभी किसी न किसी तरह से क्राइम से लेना देना रहा है दोस्तों सबसे पहले शुक्रिया एक बार फिर से जिस तरह से आप इस शो को अपना प्यार दे रहे हैं इस शो को देखने के लिए आज तक रेडियो को सब्सक्राइब करें अपना कमेंट जरूर लिखें चाहे वो कैसा भी हो हलो हाई भी लिख सकते हैं दोस्तों साइबर क्राइम की दुनिया में इस वक्त एक खतरना ट्रेंड चल रहा है और वो खतरना ट्रेंड है डिजिटल अरेस्ट इसमें साइबर क्रिमिनल पढ़े लिखे लोगों को अपने घर में कैद कर लेते हैं अपने घर में मतलब जो विक्टिम है उसको अपने घर में कैद कर लेते हैं फिर उनके अकाउंट से लाखों की रकम साफ कर लेते हैं आगरा में एक ऐसा ही वाक्या आया जिसमें एक टीचर को तो ईटीजिटल अरेस्ट में जानगवानी पड़ी हमारे साथ एक ऐसी विक्तिम है जो डीजिटल अरेस्ट का सिकार हुई नाम है रिचा मिस्रा रिचा जी आपका बहुत स्वागत है और ईडिजटल अरेस्ट को आपने फेस किया कितने एतारीक कीए घटना है क्या हुआ था उस हम जिस काम से हैं वहाँ पर हम हर सेवनमबर नहीं हम प्रणनों नमबर या उठाते हैं तो मैंने उसी तेट उठाङ दाली या ता और फिर आप पर मैं अपनी घर पर थी शनिवार का दिन था ता तो आप छुट्टी का दिन होता है और उस दिन एक तर रहा ह्प्तार式 disciples और उसके बाद उन्होंने बोला कि वह फेडेक्स कोरियर कंपनी से आई वेर कॉल थी, जिसमें आया कि आपके कोरियर की अपडेट के लिए आप वन दबाएं और अगर ट्रैक नंबर जानना है तो दो दबाएं, तो मैंने एक नंबर दबा दिया क्योंकि मुझे लगा मेरे को कोरियर नहीं है आपके पास गलत नंबर आ गया है तो मैंने के वैसे कॉल आपकी और सी आई थी मैंने नहीं मिलाई तो कोई बात नहीं आपके नंबर हमारे पास हैं ट्रैक कर लेते हैं तो उन्होंने ट्रैक किया तो उन्होंने बताया कि नहीं आपका एक कोरियर है और आप सेंडर आपने भीजा है और इसे मुंबई एरपोर्ट पे सीच किया गया है तो पहने को बोला ऐसा है मैंने कोई कुरियर नी भीज आपको कहीं गलती से अप मेरा कोई लेना देना नहीं है अस कोरियर से कहाओ गया है इसके बाद मैंने और वी खायष कर द दी बात मैंएक मेरा कोई लेना देना नहीं आप प्लीज फोन रगते अगर आपका हो चुका है तो वैह Harshows हो घुड़ा हम आपका अधार था है शयद आपका आधार कहीं भी जिसे आपने नंबर वाली बात भूली तो मैंने का अगर मिस्यूज हो गया तो हम मैं क्या करूँ तो क्या लोगी कोई नहीं ऐसा कई बार होता है हम इसके बाद मुंबई पॉलिस को कॉल ट्रांसवर करते हैं वो आप से ऑनलाइन रिकॉर्डिंग में आप उनसे क्या दीजे क कॉरियर की बात FedEx के आई है मेरा कोई लेना देना नहीं है और इसमें खोड़ी अप्जेक्शनल चीजेगें तो वो अपने रिकॉर्ड में रख लेते हैं और बात खतम हो जाती है और ठीक ऐसे ही आप हमें भी रिकॉर्ड कर वा धीज चाहा फिर मैंने पहले उनको रिकॉर्ड कराया उन्होंने कहा कि बीप स्टार्ट होगी आप उसके बाद आप बताएगा कि इसके स्कुरियर से आपका कोई लेना देना नहीं है तो मैंने सीधा बोल दिया कि मेरा स्कुरियर से कोई लेना देना नहीं है ने आपको में बता रह आप रिकॉर्डिंग उनको भेज दीजे, आपके पास, आप ऐसा करिए, मुंबई पुलिस आप से पूछेगी, कि क्या क्या है, तो मैंने का वो तो आपको पता है ना, आप उन्हें बता है दीजे, आप अपने पास लिख लिजे, पेपर पैन लेके, मैंने पेपर पैन उठा करन बर्मा, और उसमें जो प्रोड़क्ट लिख वाए, उसमें चार किलो कपड़े थे, दो क्रेडिट कार्ड थे, दो पास्पोर्ड थे, तीन क्रेडिट कार्ड थे, और दो सो ग्राम MDA में था, यहां पे मैंने उनसे पूछा, कि सर MDA में क्या होता है, तो उन्हें बोला यह तरह का इलीगल ड्रक्स है, अगर आपके पास यह जो दो सो ग्राम की मातरा निकले तो आपको पंदरा साल की जेल होती है, तो मैंने खाए, आपका हो चुका है, अब मैं ड्रक्स पी बेचने का काम शुरू कर चुकी है, यह क्या आजीव सा कोरियर है, कल के मैं वही मैं क्या रहा हूं, आपके आधार को मिस्यूस करके, किसी ने भेजने की कोशिश की है, और देखें, आपको हमने कॉल कर दिया, तो वेरिफाइ हो गया, हमारे बास रिकॉर्ड मे रहेगा, आगे यह कुरियर मुंबई पुलिस के पास चला जाएगा, बात खतम हो जाएगी, मु आप मेरा जो स्टेटमेंट है, आप रिकॉर्ड करेंगे, जिससे मुझे आगे दिककत नहीं हो, क्योंकि उन्होंने मुझे यह भी बताया है, कि जैसे हमारा कभी गाड़ी चोरी हो जाती है, हमारा बोटर आइडी चोरी हो जाता है, तो हम F.I.R. कॉपी लेते हैं, पुरी ही ऐसे वापस आते हैं, जैसे उन्होंने कोई क्रिमिनल पकड़ लिया है, और उनको रैकेट चलाने वाला मिल गया है, और वो मुझे वेरे घर से उठा के ले जाने के तयारी में बैठे है, फिर उन्होंने शुरू कर दिया कि आप पूरा रैकेट चला रही है, आप ड्रक्स वेज रही हैं, मैंने का सर एक मिनट मैंने तो खुद आपके पास कॉल फेडेक्स के तुरू ट्रांसफर करवाया, कि बात तो मुझे खतम करनी है, मेरा तो पहली बात तो कोरियर से लेना देना नहीं था, मैंने इस क्लियर बोला था, वो फेडेक्स वालो ने जैसा पहले तो वो प्रॉपर एक तरह से अंटोरेगेशन शुरू करी, जो उन्होंने चलाई, पहले तो ये कोरियर वाला कॉल कन्विंस करने में उन्होंने लगाए 30 मिनट, फिर ये शुरू होता है, ये चला एक घंटे तकरीवन, क्या हो रहा था, क्या है, एक दम सिल्सिलवार ये आपकी रिपोर्ट, और अगर आप सही निकलेंगे ही, तो हम रिकॉर्ड करके आपको जाने देंगे, तो बैने गार ठीक है, आप कर लीजे, कितनी देर होल्ड करना कहते हैं, नहीं आप बताईए, और आपकी जो ये आप मुझे कह रही है, ये आपका ऑनलाइन रिकॉर होगा, लेकिन ये जो बातचीत है, जितनी ते आम तरीके से मैं बता रहे हूँ, ये आपकी जाएंगे, और ठीक वही हुआ, बीस मिनट के बाद उन्होंने जो होल्ड करा ये सारी के बाद, उनके पीछे कंट्रोल रोम में पीछे से कॉल आती है, जो मुझे सुनाई दे रह है कि अरे, इनके नाम तो रिचा मिश्रा है, इसके नाम तो अरेस्ट वारंट है, ये तो मनी लॉंडरिंग में पहले से इंवाल है, और 275 करोड का कोई बहुत बड़ा गोवर्मेंट कोई स्कैम पता कर रही है, जिसमें से इनके इनवाल में है, वो मुझे तेज़ चिलाते है, आप समझ के रखा है, तब ही तो मैं आप से कह रहा हूं, आप पूरा राकेट चला रही है, पर उन्होंने बोला कि आपको डॉक्यूमेंट बेज देते हैं, अगर आपको ये निया, उन्होंने मुझे डॉक्यूमेंट भेजे, उसमें एक पंजब पती सायद है, जो कि इनकी पास्बुक भी है, दो करोड का फ्रॉड इनके नाम है, वो पास्बुक थी बैंक आप बडॉदा की, मैंने उनको क्लियर बोला कि सर, बैंक आप बडॉदा में मेरा कभी आज तक, अकाउंट भी नहीं रहा, और आप तो सब अगर जानते हैं, तो प्लीज बैंक एड्रेस तक नहीं है, मैं कभी वहां रेंट पे भी एक महीना नहीं रही, तो एड्रेस कैसे डवलप होगा, पुरला नहीं, यही तो आपने फ्रॉड करा हुआ है, और उसके बाद वो मुझे पूरी तरह से क्रिमिनल मानते हुए चालू हो जाते हैं, और बत्तिमीजी यां तो क्या कहा थे चालू है श कि बाद करते हैं, वो फिर पुलिस भी नहीं, वह बिलकुल जैसे नहीं, अब आपको में हमने शायद करमनल से हमारा वास्तानी हमने फिल्मी सीन देखे हैं, वो बिलकुल जो टॉर्चर करने पे नहीं आ जाते हैं, मानते वेगी बस अब उससे आखरी कागस पर लिखना है कि वो आतंग वादी है उसने ड्रग बेचा है और फिर वो जान चोड़ देते हैं कि बार कबूल ना में भी हमने देखे हैं सीन ऐसे तो वो ठीक वैसा था और उन्होंने मुझे वहां तक कन्विंस करने की कोशिश कर भी दी थी कि मैं बोलू मैं ड की जगे भी हो सकता है यह तो जादा कंभीर मामला यह उस पर जांच करिए नहीं आप ही चला रही है और आपका नाम हिना खान उसमें लड़की थी इना खान से जोड़ा है आप लिए अपने डॉक्यूमेंट जो आप भी बेज़रे उसमें शकल आप मेरी मिला सकते हैं आप आप में और आप किसी से बात कर रहे हैं तो उसमें लगता है तो वो लगातार मुझे डाटते वे कह रहें किना टाइम लग रहा है क्या समझ आपने हमें तो मैंने का सब्लीज आप मुझे वग तीजे और फिर उनो बोले ऐसा करी आप अपना डाटा बंद करी जब तो बंद हो जाएगा क्योंकि नेटवर्क आपका फोन दो वाइ-फाई पर चल रहा है तो मैंने अच्छा ये अपडेशन है आपके पास कहते हैं आपका फोन वाइ-फाई पर तो मैंने गा अच्छा तो आपकी वो इतनी पुकता जान कानिया तो मुझे लगा शायदी वो स जैसी तो मैंने उस पर क्लिक कर दिया और उन्होंने कॉल करवाया मुझसे तो कॉल करने पर सामने एक नीली आर्मी की जैसी वर्दी में शक्स बैठा हुआ था दो जंडे वंडे लगे थे उसके प्रॉपर सेट अप था उनका जो अब सेट अप मुझे लग रहा मुझे दो महाल लग पीछे भी जंडे होते हैं हमारे जो बहां पर उष्य लूब बड़े हैं जो देखते कानू में उनकी फोटो होती है तो और वह पूरा उनका जो लुक है वो भी पूरा आर्मी वाला है लो कि अंधर से नहीं उनकी फिटनेस जो है और उनका जो बोलने का तरीका है वो जो order form में बोलते हैं और अंग्रेजी बहुत अच्छी बोलते हैं तो उस उसमें वो बात करते हैं बीच-बीच यो मुझसे चेक भी कर रहे थे कि मैंने जो बूला है आपको समझ आया है फिर उन्होंने का है सच्छी बेचे आपको जो मैंने डॉक्यूमेंट भीजें उसको आप पढ़ना शुरू करिये तो मैंने का सर मैंने देखा वो दॉक्यूमेंट मैं आपको यहां पर आड करूँगी पूरा उन्होंने मुझसे स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा हां मतलब जो money laundering का fraud था उसमें मुझे पता चला कि 275 करोड का ये money laundering fraud है वो आपने किया वो मैंने कर रहा है उसमें 2 करोड मैंने करें वे हैं बाकी तोन लोग ने किये हैं दो लोग अरेस्ट हैं फिर उन्होंने बोला कि ऐसा करिया आप अपना statement record कराएं तो जो आपके पास आपको बोलनी पड़ेंगी तो क्या आपको पड़वाया था उन्होंने मुझसे कहा कि जो आपको FedEx ने लिखा भेजा है आप उसे पढ़ते विए अपना statement record कर वाइगे तो यहां पढ़ती हो चीजे उन्होंने पहले लिख वाया था department name FedEx Courier Company, customer का नाम Karan Verma, receiver name जो मैं मुं नंबर 112, Oblick 3, Sunny Bay Road, Peppy City, District Datong, Taiwan, parcel की tracking ID उन्होंने मुझे लिखवाई, parcel में पांच पासपोर्ट, जो शहाद मैं हूल रही थी, पांच पासपोर्ट, तीन बैंक क्रेडिट कार्ड, पांच किलो कपड़े, एक HP का laptop, और 200 ग्राम MDA में, और यह सारी चीजे थी और इसकी पेम क्रेडिट कार्ड का नंबर नहीं है, तो यहीं पर यह बात खतम हो जाती है, उन्हें बोला यह आप नहीं बताएंगी, आप ने फ़र्जी क्रेडिट कार्ड यह बना रखी होंगे, आप जब इतना वड़ा रैकेट चला रही है, हर उनकी लाइन पर मुझे मानना यह तै थ कि आपको कराना पड़ेगा, आपको जाच करनी पड़ेगी, 45 मिनट के बाद जब मैं लगा तार मैंने बात कहीं मानी नहीं उनके ओन रेकॉर्ड में, तब मैंने उनको सीधा हमेशा यही बोला, कि आपको जाच करनी है, आप प्लीस जाच करिए, आपको मुंबई आना होग तो मैंने गा अच्छी बात है, आप बताइए, फिर उनने बोला कि आपको कहना पड़ेगा, आप जो कह रही हैं कि आपका लेना देना नहीं है, मैंने सीधा बोला, मैंने का मनी लॉर्णिंग के केस को लेकि मुझे बताया गया है, मेरा इससे भी कोई लेना देना नहीं है, यह record होता है फिर वो मुझसे कहते हैं कि अगरुकी अभी आपकी और भी डाटाज आ रहे हैं वो डाटाज यही आ रहे हैं कि यह confirm हो चुका है कि जो उन्हें doubt था या जो जाज थी कि वो मैं चला रही हूं अब उनके साब से मुझे मुझे मुंबई आना था और फिर उन्होंन कॉल को कट करिये तो मैंने गए ठीक है फिर कैते कॉल बैक वहां से आता है फिर उन्होंने नंबर जो आया फ्लैश हुआ मेरे फोन पर वो मुंबई पूलिस था स्काइप से तो मैंने गहां सबताइए तो वही इनसान था शक्स और उन्होंने बोला कि हम दे सारा किसे इसकी जाच कर रही है अगर आप जाच करेंगी तो हम आपके बारे में सोच सकते हैं मुझे लगा कि जाच में साथ देना है तो ठीक है मैं साथ दे देती हूँ पूरा क्लेयर हो के आ जाएगा और उन्होंने बोला आपके ब्लड टेस्ट होंगे आपका ड्रेग मैंने कभी स्मोग भी नहीं किया तो आप प्लीज कर सकते हैं सारे टेस्ट तो उन्होंने बोला ठीक है लेकिन ये नैशनल सीक्रेट है तो मैंने बोला नैशनल सीक्रेट क्या होता है तो उन्हें बोला नैशनल सीक्रेट होता है जुसमें साथ दिन आग तो आपकी जाच चल जा उसका और बोला इसे भीजिए तो मैंने लिख दिया at home तो उन्होंने मुझसे का at home नहीं आपको लिखना होगा आप interrogation के process में ये है activity तो मैंने गा ठीक है आगे से हर दो घंटे बे साथ दिन मुझे भेजना था फिर उनने बोले आपके सारे एक bank account सीज के जा चुके आपक रोस का खर्चा हमें मालूम है तो मैंने पूछा मैंने आपको क्रोस का खर्चा कैसे मालूम है तो उन्हें बोला मुझे पता है आप office कैसे आती हैं कैसे जाती हैं इतनी aware वाली field में आप हैं और इतना बड़ा racket चला रही है ये आपके office वालों को खबर है क्या आपके घर वा कि मैंने नहीं किया है लेकिन जिस तरह से ये मुझ पर यकीन कर नहीं रहे हैं अगर पुलिस वाले भी आप पर यकीन नहीं करें तो जिसने आपको फसाया उसका काम तो आसान हो जाता है तो मुझे लगा कि शायद में पूरी तरह से इस ट्रैप में फस चुकी हूं और वो आपने रोज ऐसी भाशा कि आप कभी नहीं सुनते है उस सुनते सुनते आपको लगता है कि पुलिस वालों ने माल लिया आप उसमें है निकलने में ये केस इतने आसान नहीं होते है तो इस वक तो काप डिस्टल अरेस्ट हो चुकी थी हां ये पूरा ट्रैप आडियो कॉल के बाद जो चल रहा था और सबसे बड़ी बात है कि उन्होंने मुझ से भी बोला कि आपके पहली बात तो कम्रे में कौन है मैंने का सर कोई नहीं है क्योंकि स्टेट्मेंट तभी रिकॉर्ड होगा अच्छा फिर बोलें कि पहले हमें कम्रा दिखाई तो यहां पर मैं से साइकलोजिकल ट्रैप में ले आते हैं आप जो हैं वो आपकी जितनी अवेर्नेस है वो तब तक होती है जब तक आप वहां है यह ठीक अब क्योंकि हाथसे को कई दिन बीच चुके हैं तो मैं अपने आप बारे में सोच पा रही हूं या मैने क्या हुआ या क्या था जैस इसे आप साइकलोजिकल ट्रैप कहले इसे हिपनोटिजम कहले यह वो ट्रैप है आप मुझे यह बताई है कि फिर वीडियो कॉल में फिर उनको घर दिखाया अपना फिर उन्होंने बोला उस तो कहलें नहीं थी सिक्टी डिगरी में दिखाया जहां पे वो था पर उन्हने क्या किया इक दुराजा खुला एक दिर्वाजा खुलाए मैंने उसका दोफ़ यह बाहर से बंदे मतलब बंद है मेइन उसका ले नहीं आप उसका हो भी बंद कर दीजेए वो लॉशनी नहीं अँ आनी चाहिए बाहर वाली क्योंकि 12 बच्छ के 12 निर्ट ते तो दोफ़ का मैं आप फिर से कमरा दिखाए और आपके बीच में कई हाथ की भी ऐसी वाली मुवमेंट नी होनी चाहिए जिससे मुझे लगे का आप किसी से कॉंटक कर रही है तो मैंने का बिल्कुल मैं लेके बैठी हूँ इस बीच उनों ने मेरा दो मिनट को कॉल कराया था और बोला था ह क्योंकि अगर आपने जैसे तोड़ा हम समझ जाएंगे आपने किसी से कॉंटक किया है और आपका ये जो आपने करवाया है पूरा रिकॉर्ड ये आपका घड़बड हो जाएगा तो मुझे लगा कि मैं जाच में सपोर्ट कर रही हूं तो मैं इस सारा करती कि या आयम एर स दो मिनट तक बोला मैंने उनसे बोला भी सर दस सेकेंड एए घड़़ी उठा लेती हूं एपनी रिस्ट वाच नहीं आप स्काइब के ओपर देख्यों ताइमर चलता रहता है तो मैंने गोर किया स्काइब पर ताइमर चलता रहता है आपका कॉल र्कॉर्ड को अब इस बिलकुल, आगे फिर क्या है, वो मुझसे सारी चीज़े पूछ रहे थे, लेकिन उनके पास मेरी पर्सनल इंफोर्मिशन बहुत जादा थी, मैं ओफिस के स्वेकल से चाहती हूं, किस से आती हूं, मेरी ओफिस के टाइमिंग क्या है, उन्हें पता थी, और मेरा रोस का इन शॉट उनको भीजना था, और वो स्काइब के मैसेज पर भीजना था, वो मुंबई पुलिस पर जा रहा था, तो मैं वहां के लिए भी राजी थी, कि ठीक है सर, और ये नेशनल सीक्रेट है, मैं इसमें साथ दे रही हूं, और लास तक वो आपको जो ले जाते हैं वहा आता ही नहीं है, एक तरह से वो चले भी गए, लेकिन आप उनके ट्रैप में, फिर उनके सीनियर बात कर रहे हैं, पीछे से कंट्रोन रूम से बात आ रही है, और वो पूरा वो महौल बना रहे हैं, कि जैसे करमिनल मिल गया है, इसे कहीं से पकड़ो, तो मुझे खुद को कि अभी बस थोड़े दिर के बाद, बहुत से लोग आके मुझे यहां से अरेस्ट करके ले जाने वाले हैं, कि हाला यहां तक थे, फिर उन्होंने, फिर वो थोड़े बाद आते हैं, फिर कहते हैं, कि हमने आपका यह रिकॉर्ड कर लिया है, यह सारी चीज़ी हो गई है, तीस मिनिट वो कोरियर वाला चला, और उन्होंने बोला, ऐसा करिया है, वाप कॉल रख दीजे, क्योंकि आपको हर दो घंटे के बाद मुझे रिपोर्ट बेचनी है, हम आप से कॉन्टैक करेंगे, और तो मैंने गा ठीक है, आपको जो जरुवत हो, जो सैंपल जरुवत हो लगेगी, और यह सेम आपके साथ भी होगा, तो मैंने गा कोई बात नहीं, अगर आप इतना बड़ा स्कैम कर रहे हैं, आप खोल रहे हैं, पता कर रहे हैं, तो ठीक है, और उन्होंने बोला, जो हिना खान और पंजापती साईद या सायद जो भी थे, उनके साथ जो जो कन मैं उस वक्त भी रो रहे थी, क्योंकि बहुत टॉर्चर कर चुके थे, और मेरी अपनी शकल आप वीडियो कॉल पर दिखती है, बैने खुद को भी देखा था, रोते हुए, और इसके बात भी मेरा पूरा मेंटल जो आपका बैलेंस है, वो हिल चुका होता है, यही हम जहन करूंगी, तो वो मुझे टोक देंगे, जैसे वो कर रहे थे लगातार, मैं किसी से बात करूंगी, और मेरे सारे फोन कॉल, उन्होंने खुद बोला था, कि सब रिकॉर्डिंग पे है, आप पूरी तरह से ट्रेस की जा रही है, तो कहीं ऐसा मुव्मेंट मत करिएगा, तो म आप इस mental status तक पहुच गही थी, कि मैं फच चुकी हूँ, और मुझे अपको साबित करने में लगाने हैं, या फिर अगर बचने के लिए कुछ देना लेना हो, तो दे दोंगी, नहीं, मुझे था कि मैं जो आप लोके तो पर जाएंगे न, जितने केसे हमने बड़े चोटे देखें, अभी तो आप सुकून में, उस वक्जवाब डिजिटल अरेस्ट हुआ, उस ताइम मुझे यही था, मेरे सालो जाने वाले हैं, और ये सालो जाने में मेरा बहुत चला जाएगा, चाहे लास्ट में ही निकल के आ जाए, कि मैं ने कोई चीज नहीं की, अगर उस व लेकिन अगर होता है, तो मैं बोलती और वो जिस सरह करा रहे थे, मैं शायद उनको खुद हाथ में मुझे लगता है, मैं कैश भी हैंड ओवर कर देती, मैं ट्रांजक्शन भी कर देती, मैं सब कर चुकी होती, पर उस दो घंटे में उन्होंने मुझे से कैश की डिमांड की नहीं थी, कॉल के बाद क्या होगा, कॉल के बाद मुझे ये लग रहा था, जितना उन्होंने मुझे अच्छली जलील किया था, सही शब्द ये है, उसके बाद मुझे लग रहा था, मेरा सब खतम है, मैंने कभी संदिगी में इतनी अपने बारे में चीज़े नहीं सुनी मुझे लगा drugs racket है मेरे घर में मेरे office क्योंकि office में आपका अगर यह process भी चलता है कोई भी office आपको थोड़ी दिर के लिए उससे कहता है कि आप थोड़ा break ले लीजे वो break क्या होता है हमें सही शवदों में पता होता है तो मुझे लगा मेरा career भी खतम है मुझे पर कौन यकीन करेगा और यह लोग तो पुलिस वाले इतने सारी मुझे पता नहीं कहां कहां मेरा निकला है और उसके बाद आपको वहां तक कहुछा देते हैं कि आप थोड़ी दिर को यह भी सोचते हैं कि इसा करते हैं क्योंकि इन केसे से तो आप निकल ली सकते हैं पूरा जाल बिचा हुआ है और हर सेकेंड आपको लगे ना कोई आपको देख रहा है वो चीज बहुत डरावनी होता है अच्छा कासा हिली हुई थी पहले तो आप बैट जाते हैं एक सदमे में इसके बाद मुझे यह लगा ही नहीं घर से भागूं कंबरे से निकलूं क्योंकि मुझे लगा हर जगे तो यह लोग फैले हुए हर जगे तो यह तो यह लोग फेल आ रहा था कि तार बिच्छे हैं मेरे आसपास और मेरा हर मुवमेंट मैं आइस भी ब्लेंग करूंगे तो वो कहीं ट्रेस हो रहा है फिर एक घंटे बीचते हैं मेरे इस सारी हालत के बाद तकरीबन फिर मैंने कहा तो चुछा कि जब सब बिगड़ी चुका है मैं यहां तक आ गई थी कि यहां सबसे शारफ नाइब कॉन सी है मैं यह देखरी होती हूँ उठाती नहीं हो मैं लेकिन मेरा ध्डान वहां गया था कि यहीं वाले शारफ है फिर उसके पाद वो ब्रेक होता है फिर मैं सोचती हूँ कि जो मैंने स्टोरीज में हमेशा पढ़ा है सुसाइट केसिस मे या अन्नून, मुझे लगता है ना हमेशा माप के मरने की या जीने की वज़े होनी चाहिए, अचानक से जो एक्सिडेंट होते हैं वो परिवार को बहुत तो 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 मेरा यह जो हमेशा ख़बरों को पड़के थाथ तो मुझे लगा मेरे मापाप को वज़े पता होनी तो मैंने अपने अपने एक रिलेटिव हैं, उनको वाट्सअप पे विडियो कॉल किया और उन्हें बोला चुप रहके इसे पढ़ियेगा और यह लिखा शॉर्ट में तो वो थोड़े परेशान हुए, उन्होंने मुझे इशारा करते हैं, पूछा किस ने लिखा है, फिर उन्होंने पढ़ा, उन्होंने मेरा कॉल काटा और मुझे वाट्सअप आडियो कॉल मुझे किया, क्योंकि नॉर्मल कॉल मैंने उठाया नहीं, और उन्होंने बोला पहली बात तो वाट्सअप के कॉल रेकॉर्ड नी होते, दूसरा यह सब पूरा एक ट्रैप है, यह क्या कर रही हो तुम, कोई तुम्हारा पीछा नहीं कर रहा, कोई तुम्हें नहीं देख रहा, मैं उन्हें समझाने में लगी पड़ी हूँ, आपको भी जेल हो जाएगी, और प्लीज आप समझे, बस मैंने आपको बता दिया है, क्योंकि उन्होंने वीडियो कॉल मेरी हालत दे इस प्लीज हो का, फिर मैंने अपने ओफिस में अपने इडिटर को कॉल किया, और उनको बताया, पहले तो वो हस रहे थे, उनको लगा, मैंने बता है कि ujak कैम करना चाहा, मैंने बताया तो उन्होंने बात समझते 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 समझा कि नहीं, आप तुम तो किसी ट्रेप म तो कि मैं उनको सब बता रही थी कि सर मैंने कभी ड्रक्स नहीं लिया सर आप मेरा ब्लेट टेस्ट करा सकते मैंने कभी स्मोग देने कि आप दोस्तों जो रिचा है वो काफी पढ़ी लिखी हैं अची कंपनी में काम करती हैं एजुकेटेड हैं बहुत अवेर हैं लेकिन फिर भी जो यह साइबर क्रिमिनल हैं वो इस तरीके से ट्रैप करते हैं कि अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग भी उस डिजिटल अरेस्ट के ट घंटे कैद हो जाते हैं और जैसा है रिचा जी के साथ हुआ और फिर रिचा जी का एक यह स्टेज आया था कि इन्होंने मान लिया था कि यह जो कुछ भी है ड्रक सिक इंडिकेट कहीं ने कहीं इसमें मैं फस चुकी हूं फिर आगे क्या हो इसके बाद जब उन्होंने तुमने पैसे तो नहीं दिये मैं ख्यास थो नहीं तो नहीं मांगे मैं स्कैम कैसे मान लो तब भना लो नहीं तुम पागल इसा मत सोच यह बोले तब एक दम से नहीं नहीं करना भी मत गलती से यह पूरा ट्रैप है और ढमाग से तुमारे ऐसे वर्ट बोले तो वह मुझे और यहां तो कोई आया नहीं था, अच्छा मैं सेव जगे पर यह था, और उसके बाद मैंने उनको जैसे बताया, फिर मैंने बोला भी, फिर आपका, आप जब नॉर्मल हो चुके हैं, सारा ट्रैप टूट चुका है, फिर आप अपना दिमाग से काम कर रहे होते हैं, तो सबस अपना दे देना, कभी उस बात को सच मत मानना, घर वालों का क्या रही है सथा, घर वाले पूरी तरह से पैनिक में थे, घर वालों के हालत यह थी कि तुम सब छोड़ो पहले तो यहां आजाओ, उनको भी लगा, कि जैसे उनको यह था कि मुझे कि किसी ने ट्रैप में डाल तो मैंने उनको बोला, घटनाओं का कुछ समय नहीं था, आप क्या करोगे आके में, आफिस तो जाओंगी, अच्छा यह जो डेढ़ घंटे का प्रोसेस था, इसमें आपको इक बार भी शक नहीं हुआ, नहीं आपको शक नहीं होता, और आपको दमाग ही नहीं चलता है, औ आपको उस बीच, जैसे ना कोई आपको करता है, तो आप दूसरे को कॉल लगाने की सोचते हैं, मुझे इस बीच कहीं से नहीं आया है कि मैं कॉल भी लगाँ, आपका दमाग जैसे एक सुन सी जगह पे होता है, वो जो कह रहे होंगे, आप उनको देखते हुए, वो सब कर यह ठीक होता है, अब जैसे फैडेक्स से कॉल किया तो मैंने वहाँ सवाल जवाब किये, मैंने उससे बोला, अच्छा मेरा काम यही रह गया है, और यह तक ठीक है, वीडियो में आने के बाद आप आप रही नहीं जाते हैं, अच्छा अप फिर उसके बाद आपने गूगल सरच किया FedEx किया है हाँ मैंने FedEx सरच किया और FedEx वालों ने फिर बाद में जब मैंने इस बारे में खबर लिखी तो FedEx के PR टीम से इस पर तो हिना खान से मेरी शकल तो नहीं मिलती थी बड़ हिना खान को देख बहुत बड़ी एक्ट्रिस हैं और वो कैंसर से जूज रही है मुझे वो खुद पहले से पता था बस यही गूगल ने मुझे बता दिया जू जो जो कॉल्स आई थी जो इस सब स्काइप कोई नंबर दे उन्होंने बोला कि सुन लिया पहले पूरा वाक्या क्योंकि मैं पैनिक में थी मुझे लगा जल्दी से मेरी अफाया हो जाए कहीं मालब कहीं पर भी दर्ज हो जाए मामला तो कोई अगर परेशान भी करे तो अट-लिस यह होगा मैंने बताया था उन्होंने पहले बोला कि कि ऐसा है सुनने के बाद यह वर ऐसे तो नहीं है आपको रिटेन में देना होगा तो मैंने कहां जाऊं देने करके हमारी वेबसाइट पर जाएगे वेबसाइट पर अपनी कंप्लेइन को दर्ज करने में पंद्रा सो शब्द एक तो मात देते हैं वो लिखने को उसमें मैं कि मुंबही पुलिस से आपको जो वेरिफिकेशन नोट मिलना था वो मिल गया है यहां पर मैं पूरी तरह से अलर्ड थी मैंने का सहर मुझे कल वो देंगे लेकिन आपका नंबर लगता नहीं है तो कोई असा नंबर देजिए मुझे जहां मैं आप से बात कर सुगो आपने मेरा बहुत मदद करी प्लीज आप मेरा सपोर्ट अखिएगा अब मुझे लगत मैं पूरी तरह अवेर थी मुझे लगा मैं रिकॉर्ड कर लूँगी मैं अपने एडिटर के पास उठके गई हूँ देखे सब फिर से कॉल आए उन्होंने बोला देखो क्या होता है मैंने एक दबाया तो उन्होंने मुझे बोला इस बार आप मॉंबई से इसराइल आपका फसा ले जाता है वो ऐसा नहीं है कि आप कितने चौकन ने हैं आपको क्या-क्या पढ़ा है आपने कितनी खबरे पढ़ी है आपको जब याद ही नहीं रह जाता तो आप फिर साइबर क्रिमिनल इस तरह की टेक्नोलोजी यूज़ कर रहा है ना जैसे एक दबाया है दो दब करिया एक चीज और भी मैंने जब दो दिन हुए तीसरे दिन मैंने गुस्से में जब कोई नहीं हो रहा ना मैंने वन वन टू वी दबा दिया मुझे पता था पुलिस का मामला नहीं है तो मैंने उनको जैसे बताया वो पांच मिनड के अंदर ही मेरे घर के बाहर जिपसी ल मैंने महिला पुलिस में भी कंप्लेइन की क्योंकि मेंटल हरेस्में नाम की चीज होती है एक फेमेल को फोन पे करना मैंने उनको पूरा वाक्या बताया वो सुनने के बाद वो कहती है मुझसे आपने हरियाना कॉल लगा दिया है आपका मामला तो यूपी का है हम आपकी कॉ कर रहे हैं जब उन्होंने कॉल ट्रांसफर करी तो मैंने यूपी वाले को बताया तो नहीं बोला यह हमारा मामला नहीं साइब क्राइम का मामला है आप उनको कॉल करिए मैंने पूरा बताया कि मैंने कॉल किया था रेजिस्टर करी है लेगिन यहां पर मुझे एक चीज किया तो मैं क्यों नहीं करूंगी क्योंकि हम इन्हीं ऑनलाइन प्रॉसस से गुजरते हैं मेरा आप से एक आकरी सवाल है हमारे जो दर्शक है उनके लिए कि आप उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे स्ट्रैप के बाद मैं स्ट्रैप के बाद यह कहूंगी कि आप किसी अन् कि इतना बड़ा हाथसा हो गया और आज मेरे पास ऐसी कोई चीज नहीं है मेरी कहीं अफयार दज नहीं है एक टिकट जनरेट हो गया है कि इस थाने में आके अगर आपको जानकारी चाहिए आप इंट्रेस्टेड है तो आके उनसे बात कर लीजे दो मोबाइल अंबर है उस उसको उठागे दो थपर बिना पूछे रसीद कर देंगे यह मुझे मालू में पुलिस वाले हमारा सपोर्ट करते हैं लेकिन यहां पर इतना सब हो गया और मैं तीन डेपार्टमेंट कॉल कर चुकी हूं वो कह रहे इनका मुद्दा है उनके थाने का मुद्दा है यहां का मामले हैं जो रजिस्टर हैं लेकिन आप यह सोच के आप घर बैठ जाएं सबसे बैस तरीका है अन्नोन मनमबर मत उठाइए और अगर कोई आपसे बोल रहा है या आपने और भी किया है तो प्लीज कॉल कट कर दें आपका कुरियर आने दें नहीं आया तो आपके थोड़े पैसे जाएंगे ऐसे आपकी बहुत सारी चीज़े चल गी जाती हैं इस वजह से इन्होंने अपने खोस आने का अद अपने दोस्तों से सही होगियों से बात की वह डिजिटल अरेस्ट को लेकर अवेर थे इसलिए इनकोई जानकारी दी नहीं तो दूसरे मामलों में होता है कि लोग तीन से चार दिन तक डिजिटल अरेस्ट ही होते हैं उसके बाद जो प्रॉसेस होता है वो उनके अकाउंट से पैसा ट्रांसफर करा लेते हैं जो साइबर क्रिमिनल होते हैं डिजिटल अरेस्ट करके और इस भी होता है कि वो फिर जो साइबर क्रिमिनल है वो अपन का कोई नंबर कुछ से कॉल आता है किसी पुलिस के डीपी लगी होती है तो आपको विशेश सावधान होने की जरूवत है हम ये भी अवेर कर दे कि इसी तरह का एक मामला आगरा में आया था जिसमें एक टीचर को जो साइबर क्रिमिनल है उन्होंने कॉल करके कहा कि आपकी ब आपको बताना चाहते हैं कि आप इस तरह के किसी भी कॉल से सतरक रहें और आपको कोई subscribe के केस में फस गए है तो आप उस गनेक्ट कर दे और लोकल पुलिस से जरूर संपर करें शुक्रिया ये ऐसेट देखने